सब्जी की मजबूरी लेकिन सामाजिक दूरी भी जरूरी बेशक सब्जी खरीदना बेहर जरूरी है लेकिन इस दोरानी याद रखना चाहिए कि कोरोना के किलाफ चल रही जंग में सामाजिक दूरी ही असली और कारगर हतियार है जिहां दरसर हर्माणा शेतर के बढ़ारना सब्जी मंडी का है पामला कोरोना वाइरस संकरमन को देखते हुए सब्जी मंडी में सोशल डिस्टेंस का ख्यार नहीं रखा जा रहा है सुबह सब्जी खरीदारी करने के लिए पहुँशने वालों की मंडीयों के पास भीड देखी जा रही है ऐसे में शारीरिक दूरी का नियम का पाला नहीं हो पा रहा इस पर प्रशासन को धान देनी की जरूर रहा है क्योंकि संकरमन यहां भी फैल सकता है दुकान दोरों को भी चाहिए कि वे खुद लोगों को डिस्टेंस कवर करने के लिए कहे ताकि संकरमन फैलने की इस्तिवी ना बन सके हम आपको बता दे सोशल डिस्टेंस के लिए राजसरकार और पुलिस प्रशासन लगातार लोगों को जागरुप कर रही है फिर भी लोगों के कानों तले जू तक नहीं रेंग रही और धडले से लॉकडाउन का उलंगन करते नजर आ रहे हैं जब हमारे सम्वादाता ने तस्वीरे कैथ करने लगे तो मंडी व्यापारी और सब्जी खरीदारी करने आए लोग हडबडा गए और दूर दूर हो गए अब सवाल यह उड़ता है आखिर मंडी में व्यापारियों के खिलाफ कारवाई करेगा कौन या फिर ऐसे ही लॉकडाउन का उलगन कर ऐसे ही धज्जियां उड़ाते रहेंगे हम आपको बता दे कि किसानों की समस्या को देखते हुए प्रदेश सरकार ने किसानों को लॉकडाउन के बाद भी राहत देते हुए मंडी में फसल बेचने की छूट दी है इसके बाउजूद भी मंडी में लोक सुरक्षा के साथ खिलवाड कर रहे है ब्यूरे रिपोर्ट न्यूज लेवराजस्तान जैपर